तो Financial year अब हमारा एंड होने को है। ऐसे में हम Tally Prime में अपने डेटा को नेक्स्ट Financial year के अंदर कैसे फॉरवर्ड करें। अभी जो हमारा करंट Financial year है उसको हम यहाँ पर देख सकते हैं। अब इसको हम चेंज करेंगे तो जो हमारे लेजर के और आइटम के क्लोजिंग बैलेंस होंगे वो हमारे नेक्स्ट ईयर के ओपनिंग बैलेंस हो जाएंगे। एक अकाउंट मैं ओपन कर लेता हूँ। ये हमारे पास अकाउंट है राम एंड सन्स का। दो एंट्री हमने यहाँ पर करी हुई है। अभी इस अकाउंट का क्लोजिंग बैलेंस है एक सौ तिहत्तर नौ सौ पचास। Financial year को हम चेंज करते हैं। Financial year को जब हम चेंज करेंगे तो सबसे पहले हम गेटवे ऑफ tally पर आएंगे। यहाँ पर हम शॉर्टकट की प्रेस करेंगे ऑल्ट एफ टू। यहाँ पर हम डेट चेंज करेंगे। अब हमारा नेक्स्ट Financial year होगा एक चार दो हज़ार तेईस से इकतीस तीन दो हज़ार चौबीस। एंटर प्रेस करके आगे बढ़ेंगे तो ये हमारा Financial year चेंज हो चुका है। इसको यहाँ पर हम चेक कर सकते हैं। बात करें कि हमारे लेजर के बैलेंसेस भी फॉरवर्ड हुए या नहीं, तो उसको भी हम चेक कर लेते हैं। वापस से हम राम एंड सन्स का अकाउंट ओपन कर लेते हैं। यहाँ पर भी हम चेक कर सकते हैं जो हमारा बैलेंस है वो हमको अब ओपनिंग बैलेंस के अंदर शो हो रहा है। तो इस तरीके से आप अपने Financial year को चेंज कर सकते हैं।